और अगर ये सोचो कि पत्नी तुम्हारे अनुकूल चले, तुम्हारे अधीन चले, ऐसा क्यों चले? तुम्हारे नौकर थोड़ी है। जैसे पुरुष शरीर में तुम उसके पति हो, ऐसे स्त्री शरीर की वही जीवात्मा भगवान का अंश है, अर्धांगिनी, उसकी भी कुछ मनोवृत्तियां, तुम्हारी भी मनोवृत्तियां, तुम अपनी मनोवृत्तियों को झुकाओ क्योंकि तुम सत्संगी हो, भगवत मार्ग के पथिक हो, झुकाकर उसे प्रेम में अधीन करो। शासन करने का अधिकार थोड़ी। जैसे लोग समझते हैं ना कि पत्नी एक साधारण चीज, साधारण चीज नहीं, जो जीवात्मा तुम हो वही जीवात्मा वो है। वो स्त्री शरीर में, तुम पुरुष शरीर में, दोनों एक मित्र बन करके भगवत सलाह लेकर चलो मार्ग में। तीन गुण है माया के, हो सकता है तमोगुण स्वभाव, रजोगुण स्वभाव, तो तुम्हारे भाग्य के कर्माधीन होकर वो पत्नी बनी आके ना निर्वाह करो। भक्त होना इसलिए कह रहे लड़ो मत, मारो पीटो मत। अच्छी बात बता दी, नहीं मान रही तो जैसे हमारे शरीर में रोग है हम सह रहे ना, ऐसे उसको ये मानकर कि प्रतिकूलता सहने के लिए भगवान ने मुझे दिया, और तुम्हारा भजन बनेगा, तुम्हारा भाव बन, अगर बिगड़ गया तो फिर रात दिन उसी घर में रहना, जलो और द्वेष करो, भजन वजन तो सब चला जाएगा, तेरे दिन लात जूता होंगे, कोई मार्ग नहीं मिलेगा। ये बहुत गंदी बात है जो स्त्रियों को कोई नीचा समझता हो या स्त्रियों को अपनी दासी समझता हो, ऐसा नहीं समझना चाहिए। दोनों एक मित्र हैं, दोनों इस संसार मार्ग की गाड़ी जो चलती है ना, उसके पहिए दोनों के बराबर होते हैं, अगर एक भी छोटा उसमें लगा दो तो गाड़ी पलट जाएगी। ये जो लोग समझते हैं ना कि मैं पुरुष हूं तो बहुत बड़ी चीज हूं, ये स्त्री है तो एकदम छोटी बात है, ऐसी बिल्कुल गलत है। तुम्हारा जैसा जीवन है वैसे ही उसका भी जीवन है। हाँ, एक मित्र यदि गलत मार्ग का अनुसरण करे तो हम समझा सकते हैं, हम उसको उपदेश कर सकते हैं, उसे हाथ जोड़ सकते हैं, थोड़ा सा।